नमस्कार, Rasoi Meri Tumhari में आपका स्वागत है। मैं सुषमा त्यागी आज बनाने जा रही हूँ अलीगढ़ की फेमस रेसिपी barule। ये अलीगढ़ की फेमस रेसिपी है और सर्दियों में आपको ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। ये इन्हीं दिनों में मिलती हैं जब आलू जो है वो नए नए आते हैं और बहुत छोटे आलू के भी ये बना सकते हैं हम, चाहे जितने भी छोटे आलू ले लें इनके लिए आप, और उन्हें अच्छे से धोकर साफ़ कर लें। मैंने ये आधा किलो आलू लिए हैं, मैंने बिल्कुल इन्हें धो के साफ़ कर लिया है और देखिए छिलका इनका इस तरह से उतरना चाहिए। इन्हीं आलूओं को हम लेंगे क्योंकि हमें इनका छिलका नहीं उतारना है और इन्हें हम कुकर में डाल करके एक सीटी लगा लेंगे। तो मैंने अच्छे से आलू को खूब धो लिया है और मैंने एक सीटी लगा लेती हूँ। मैंने एक कुकर में डाल दिए हैं। अगर आपको छोटे आलू ना मिले तो आप बड़े आलू को काट के बना सकते हैं और उन्हें भी इसी तरह से कुकर में डाल लें और एक सीटी लगा लें। तो देखिए मैंने सारे आलू कुकर में डाल लिए हैं और मैं सीटी लगा लेती हूँ। थोड़ा सा पानी में डाल देती हूँ, चाहे तो आप थोड़ा सा इसमें नमक भी डाल दें। इसका ढक्कन लगा देते हैं और जितने हमारे आलू में सीटी आती है इतने हम इसके मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच नमक डाल लिया है एक बाउल में, या स्वाद अनुसार डाल लें आप। आधा चम्मच हल्दी डाल लें और एक बड़ा चम्मच आप लाल मिर्च डाल लें। अगर आप मिर्च ना खाते हो तो ना डालें, उसकी जगह आप लाल कलर डाल लें। और ये आठ चम्मच मैं इसमें आटा डाल देती हूँ। आप चाहे तो इसकी जगह चावल का आटा और मैदा या बेसन भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिंपल तरीके से बना रही हूँ तो मैं ये आटा ही डाल देती हूँ। मैंने आठ जो चम्मच हमारे घर में होती है खाने की, वही आटा डाल लिया है और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। और ये देखिए मेरे कुकर की सीटी लग गई थी और मैंने आलू को निकाल लिया है और गरम-गरम ही इन्हें एक बाउल में डाल लिया है। और इस तरह से हम इनमें आटा डाल लेंगे और फिर इस तरह से इन्हें हिला लेंगे। ऐसे ही डाल करके हम इन्हें पूरा कवर कर लेंगे। अगर आपको लगे कि आपके आलू ज़्यादा सूख गए हैं और इन पे आटा नहीं चिपक रहा है तो आप इन्हें थोड़ा सा पानी छिड़क लें और फिर यही सब डाल करके चला लें। तो मैं इसे अच्छे से स्पून से इस तरह से चला देती हूँ ताकि जो इनका नीचे बैठा है ये हमारा मसाला, ये ऊपर भी आ जाए, अच्छे से सभी आलू पे लग जाए। और मैंने अच्छे से चला लिया और फिर मैं इसी तरह से इन पे छिड़क दूँगी जो मेरा आटा बचा हुआ है इस तरह से, और फिर इन्हें हिला लूँगी। इस तरह मैं बिल्कुल कवर कर देने हैं, देखिए इस तरह से। और फिर मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। आप सरसों के तेल में बनाएं तो ज़्यादा अच्छा है, वैसे आप रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। और हम इन्हें इस तरह इन्हें फ्राई कर लेंगे डाल करके। हमें इन्हें हल्का फ्राई करना है, बस थोड़ा सा फ्राई कर लें और रख लें। इन्हें मैं चला लूँगी और ये देखिए मेरे फ्राई हो गए हैं, मैंने निकाल लूँगी। हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इन्हें हल्का हल्का फ्राई करना है। और इसी तरह से मैं अपने सभी बरूलों को फ्राई कर लूँगी एक बार। ये देखिए मैं और डाल देती हूँ।
और इसी तरह से मैं इन्हें भी निकाल लूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो ये देखिए मैंने सभी बरूले अपने एक बार उतार लिए हैं और इन्हें अब हम रख लेंगे। अगर आपको ये खाने हैं तो आप फिर दोबारा से इन्हें फ्राई करें। तो जो मैंने पहले फ्राई कर लिए थे वो थोड़े ठंडे हो गए हैं, मैं उन्हें दोबारा से फ्राई कर लूँगी। और इस बार हमें इन्हें अच्छे से क्रिस्पी कर लेना है, बिल्कुल करारे। और ये देखिए इस तरह से मैंने इन्हें तल लिया है और मैं अब के इन्हें टिश्यू पेपर पर उतारूंगी क्योंकि इनमें काफ़ी ऑयल आ गया है, जो एक्स्ट्रा ऑयल इनका निकल जाए। तो मैं ये निकाल लेती हूँ और इनके लिए आप हरी मिर्च की चटनी बना लेंगे, जिसका लिंक मैं नीचे दे दूँगी, मैंने रेसिपी उसकी डाली हुई है। और इन्हें हम एक प्लेट में कर लेंगे सर्व करने के लिए। चाट मसाला डालेंगे ऊपर से, ऊपर से चाहे तो आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं अगर ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं, वरना आप जो हरी चटनी इसी को काफ़ी तीखी बना लें, काफ़ी मिर्च डाल करके, और इस तरह से ऊपर से डाल दें। और ये देखिए हमारे बरूले खाने के लिए तैयार हैं। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है और बहुत ही आसान है, कुछ भी इन्हें हमें खास नहीं करना है। तो प्लीज़ अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank for watching.